सबसे पहले तो आप सभी के माध्यम से अरुणा चल में कौने कौने में बसे मेरे सभी प्यारे अरुणा चलवासियों को स्थापना दिन की बहुत-बहुत सुपकामना है और बधाई देकर मैं मेरा हर्ष प्रगट करना चाहता हुआ भायों बेनों मैं देश भर में पार्टी के अध्यक्से नाते है और अब दो मत जाते पूरे देश के में दोरा होता है शायर देश के 90 प्रतिसत से जाए जिलों में जाने वाला बड़े जन्ता पार्टी का में अध्यक्स रहा है देश भर में घुमता हूँ वहाँ ग्रिटिंग के अलग-अलग सुपकाना देने के अलग-अलग सक्द होते हैं कहीं राम कहते हैं कहीं नमस्ते कहते हैं गुज्राते केंचो कहते हैं मगर अरुनाचल एक ऐसा प्रदेश है जो तो लोग इसे ने देकर अपनी घृटिंग देते हैं पुरे देश भर में देश भक्ति की ऐसी मिसाल कहीं पर देखने नहीं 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 और मैं इसलिए अरुनाचल वासियों को हमेशा रदय से बहुत सन्मान करता हूं कि आपका इदेश भक्ति का संस्कार पुरे देश भर के अंदर संचारित हो यह हम सब के लिए प्रेना का विशा हैं आज ही के दिन 33 साल पहले यहां पर अरुनाचल राज्य की स्थापना हुई और यह दुर्गम छेत्र के अंदर अरुनाचल के अंदर रहते हुए सभी लोगों के विकास के लिए एक नया रास्ता खुला और मुझे आनंद है कि विगत छे वर्सों के अंदर कैंद्र मेश्री नरेंद्र मोदी जी और यहां भाई प्रेमा खांडू के नेत्यूत में विकास की गती अब धुरूप गती बनकर अरुनाचलने विकास के मामले में काफी आगे दिया है आगे चलने का काम किया है यह भूमी अनेक रूप से भारत के लिए महतोपुन भूमी रही है आज इस अवसर पर अरुनाचल प्रदेश राज्या उद्योगित विवेस्तिती 2020 उसका एक लोकारपन हुआ है मैं आसा करता हूं कि स्निती के तहट जित्र में भी बहुत आगे वड़ेगा दोजार चौबीस तक पांच क्रिलियन एकोनोमी का दो लक्स हमारी प्रदान मंत्री जिननी रखा है इसको पार करने में अरुनाचल अपना योग्दान जरूर देगा चिंपु इटा नगर में विदान सभा सदर्स्यों के लिए 140 करोड की लागत से नए एपार्टमेंट वरिश्ट अधिकारियों के लिए आवास परिसत नहरा लागून में अंतराजिय ट्रक टर्मिनल कच्रे उठाने की व्योस्ता अनेक वीद नहीं योदनाए आज यहां से सुरू हुई है इसके लिए सभी अरुनाचल वास्यों को मै रदय से बधानी वर्शुप कमना देता हूं वैसे तो नौर्थीष्ट भारत के लिए हमेशा हमेशा से बड़ा महत्वपूर्ण प्रदेश रहा है इदुरुगम छेत्र के अंदर बस्ती जन जातियां भारती संस्कृति के लिए एक सुरूंगार से कम नहीं है भारत की संस पेशा स्पूर्ती के बगर आधूरी ही नहीं अपंग भी जब तक नौर्थीष्ट में नहीं मिलता है कभी भारत पर एक पूरहें से बताना expect के पहले 2014 के पहले नौर्थीष्ट भारत के साथ भोगोलिक रुप से जुड़ा हुआ था सास्किय रुप से जुड़ा हुआ था नरेंद्र मोधी जी के प्रदान मंत्री बनने के बाद नौर्थीष्ट और भारत के बीच में कोई अंतर नहीं रहा है संपूर्थ भारत वासि मांते हैं कि नौर्थीष्ट का विकास्त, नौर्थीष्ट का आगे बढ़ना, नौर्थीष्ट के नागरिकों का कल्यान, इननक्यवन नौर्थीष्ट समगळ देश की जिम्मेदारी है और आज पूरा देश मानता है कि पूरे देश के बड़े सिमक्षेत्र का सुरक्सा और यहाँ पर भारतियता की पैचान यह नौर्धिश्ट के विशार नागरी की जिम्मेदारी है बहुत साल पहले से यह हो जाना चाहिए है मगर यह नहीं हो पाया क्यूंकि नौर्धिश्ट को सिर्फ यहां से सांसर ले जाना सरकार बनने में मदर लेना यहां सरकारे बनाना पिगाडना इसके लिए ही आगे पर देखा जाता था मोदी जी के प्रद्यान मंत्री बनने के बाद मोदी जी ने नौर्धिश्ट को समस्या मुक्त करने के लिए नौर्धिश्ट को विक्सिक शेत्र बनाने के लिए नौर्धिश्ट को देश की सिमावर्तिक शेत्र के लिए अभेद दिवाल बनाने के लिए और कालखंड के अंदर भारत के साथ जूडाव की प्रक्रिया बहुत तेजी से आगे बड़ी मित्वाजादी के बाद पहली बार मुझे कहते हुए गर्व है जब मैं यहां पर आया हूं तब पांच वर्ष में सिर्फ परूना चलके अंदर 200 से ज्यादा अधीत मंत्रिओं के दोरे हुए है और प्रधान मंत्री जी ने 30 बार पुर्वत्तर का दोरा किया है साहिए नी कोई प्रधान मंत्री ने लंबे-लंबे समय तर पंद्रा साल, ठारा साल मगर नौर्थिष्ट का दोरा तीस बार नहीं गिया नरेंद्र मोदीजी ने पात साल के अंदर तीस बार नौर्थिष्ट वो आये हैं इसका मतलब कि एक साल में छे बार नौर्थिष्ट का मुलाकात दिया है और स्वाभाई कृष्ट से जब देश के प्रधानमंटरी इस तरह से करते हैं तो सासन, प्रसासन, अधिकारी, सब का ध्यान नौर्थिष्ट की तरह आखकृष्ट होता है आज अरुना चलवाश्यों को मैं कहना चाहता हूँ कि नौर्थिष्ट का जुडाव का कारिकरम जो चलाया है मोदी जिने उसमें अरुना चल का अपना एक अलग महत्व है 27 जन जातियां और 120 से ज्यादा उप जन जातियां कहां पर अरुना चल की एक प्रकार से एक विशेष्टा है मैं आज सब को यहां अरुनाचलवासियों को आस्वस्ति करना चाहता हूँ कि सभी की सभी 27 जंजातिया और 120 उपजंजातिया का अधिकारों की रख्षा करना आपकी परंपराओं की रख्षा करना और आपकी संस्कूति की रख्षा करना भारत सरकार का न यक्यवल दाई तो ह कर्तम यह मानकर हमें करते रहेंगे और अरूना चलवासियों को अपनी संस्कूर्टी के साथ और मजभूती से जूरने का काम करेंगे मित्रों एक दौर आया 2019 में जब मोदी जी फिर से प्रदान मंत्री बने यहां विकास के दौर दूसरे दौर की सुरुवास हुरी और अगस्त महिने में जब धारा 370 को हटाने का फैसला मोदी जी ने किया पूले नॉर्थ इस्ट के अंदर अफ़ाएं फैलाई एक प्रकार की गलत फैमी फिलाई गई कि धारा 370 के साथ 371 को भी हटा देंगे मैं आज अर्माचंग के स्थापना दिन और मिजोरम के स्थापना दिन के दिन समगर नॉर्थ इस्ट को कहना चाहता हूं कि धारा 371 को कोई हटा नहीं सकता ना हटाने का किसी की नुशार इस प्रकार की अफ़ाएं फिलाकर भारत और नॉर्थ इस्ट के बीच में अंतर करन हूं कि आपके प्रयास अब कभी भी सपल नहीं होंगे पूर्वतर को हम समगर दुरूष्टी से विचार करें तो क्षेत्रवाद और अलगावाद से उपर उपकर डॉनर मंतालय एनिसी एक्टिस पॉलिसी रोष्टर प्रवास और एनियार एल्पी के माध्यम से पूरे पूर्वत्ति लाने का कांवरेंड्र मोदी सरकार ने किया है और इसी का कारण है कि आज पहले पूर्वत्तर उग्रवाद घुस्पैट ब्लॉकेट्स ड्रॉग्स आर्म ट्राफिकिंग ब्रश्टाचार और जातिये तनाव से जाना जाता था और अब आज हमारा उत्तर जाता जाना जाता है यह बहुत बड़ा बदला हुआ है नौर्थीश के लंबे समय से चलने वाली कई समस्याओं का समधान नरेंग्र मोदी सरकार ने पांक साल के अंदर किया है बांगलादेश लेंड बाउंडरी एग्लिमेंट मनीपुर के ब्लॉकेट को हमेशा के लिए स समझोते के मात्यम से 1500 करोड से जादा खर्च करकर बोड़ो जंजाती की सभी समस्याओं का समाधान करकर उनको मुख्यप्रवाह में लाना और आज से जादा उगरवादी घुटो ने 644 से जादा के साथ आत्मों समबरपन करकर नौर्थीश की सांती के रास्ता प्रसस्ट क करने का काम केवल पांत साल के समय के अंदर है यह मोदी जी की नौर्थ इस्ट के प्रती आग्रा के साथ सांती और विकास की जो निती है इसी का परिचाहिए सुग्षा और सीमा क्षेत्र के अंदर मोदी जीके नेतर उतमे सरकार ने अरुक ना के अंदर एक नई पहल की है इसके बहुत डिटल में मैं नहीं जाना चाहता परतु मैं नौर्थ इस्ट के विकास के लिए जरूर कहना चाहता हम चौदवे वितायोग में जो मोदी जी के समय में आया तेरवे वितायोग से लगबग 251 प्रतिसत व्रुद्धी नौर्थ इस्ट के विकास के बजेट के अंगर करी है जब कोंग्रेस का साशन था तेरवे वितायोग में नवासी हजार एक सो अर्सट करोड मिलते थे चौदवे विक्तायव में मोदी जी के साशन के अंदर नवासी हजार से बढ़कर तीन लाग 13,375 करोड रुपय हमने देने का काम किया है केंद्रिय बजेट के अंदर भी 24 प्रतिसद की वृद्धी की है डॉनर बंत्राले के बजेट में 65 प्रतिसद की वृद्धी की है पांच वर्ष में एनिसे के धारा 3519 करोड की लागत से 477 नए प्रोजेक्ट नौर्थीष्ट के अंदर चालूग किया गया है हाली में हमने एक नीना किया है कि अनिसी का जो बजेट है उसमें से 33 प्रतिसद बजेट जो गाव विकास की दुरुष्टी से पिछड गए है जहां पर अभी भी डिजले नहीं पहुची है, सोचा ले नहीं पहुचा है, गैस नहीं पहुचा है, रास्ता नहीं पहुचा है, वो गाव के विकास के लिए हम अबंटिक करेंगे। पूरा कर दिया गया है, 900 किलोमीटर रिल्वे को ब्लॉर्ड गेज के अंदर परिवर्ति कर दिया गया है, अगर तरह और दिल्डी के बीच में त्रिपूरा सुंद्री एक्सप्रेश सुरू की गई है, और मैं आपको बरोसा दिलाना चाहता हूं समगर नौर्थिस्ट वालों यहां का भी एरपोर्ट बनने की सुरूवात हो चुके, असाम के अंदर लगबग 5 किलोमीटर लंबे बोगी बिलपूल का उठधाटन 2018 में हुआ, वो अपने आपने एक एंजिनियरिंग सहास है, लगबग 2480 किलोमीटर ट्रांस्मिशन लाइन की सुरूवात हुई है, अने इसी ने पुरे देश्ट के पुरूरतर चात्रों के लिए एक निवास चात्रावासों का निर्मान शुरू किया, नही दिली में उत्तरपूर्वी सास्कूतिक और आसुचुला के अंदर शुरू किया, मनिपूर में स्पोर्ट उनिवर्सिटी और IIT गोहाटी के अंदर सिर्फ परुना चर्प्रदेश के विकास के लिए 50,000 करोर रुपया से ज्यादा रोड की सुवात नरेंद्रमोदी सरकार ने करने का काम किया है, 50,000 करोड ने उसको साल के इसाब से देखो, तो पतीस साल में 47,000 करोर रुपया खार्च हुआ था, 47,000 करोर रुपीज और ये सिर्फ रोड के विकास के लिए खर्च की जाएगी, राज्य में उप्तरपुर्वी राज्यों की त्वरिच चड़क योदना के तहत 711 किलोमीटर यहां पर बनने वाला है, 1560 किलोमीटर लंबी ठ्रांस अरुना चल हाईवे पर योदना कर्णुपुरी से पस्चिम में तवांग से तिरब तक 2000 किलोमीटर का अरुना चल फ्रंटियर हाईवे बनने वाला है, ऐसी धेर सारी योजनाय हाथ में ली गएगी, नाहर लगुन में पहला रेल्वे स्टेशन बनने के बाद अरुना चल प्रदेश को देश के रेल्वे के मान चित्र पर लाने का काम नरे लेल लाइनों के लिए हम संभावना तराज रहें, भालुपोंग से तेंगा से हुकर, तवांग तक, लिकाबाली से बेम हुकर, रुकसीन तक, परचुरामपुन से होते हुए, तेजू और रुपाई तक की लेल्वे के भी हम संभावना तराज करें हैं, उसको भी जल्द ह नरेंद्र मोदी सरकार सुरूप करने जा रहे हैं, देश के हवाई नक्से में अरुनाचर प्रदेश को लाने के लिए हालोंगोई हवाई लड़े का निर्मान कर दिया गया है, जिसकी मोदी जी ने भूमी पुजन कर दिया था, जो पिछले बारा सालों से अटका हुआ था पजानमंत्री ग्राम सडक योदना के तहर रेकोर्ड संख्या में सडकों और पुलों को मंजूरी दी गई है, राजे में उच्छे सिक्षा को बढ़ावा देने के लिए आयाईटी के स्थाई केंपस की स्थापना लगबग 430 करोड की लागत से यहाँ पर हम करने वाले हैं अर्बन डेवलेप्मेंट के छेत्र में पासी घाट और इटा नगर को स्मार्ट सहर के रुपमें विक्सित करने का काम भारती जनता पार्टी की सरकाने किया है और सिर्फ अरुना चलवासियों के लिए डीडी अरुन प्रभा एक दूरदर्शन की टीवी की अलग चैनल चा काम किया है इटा नगर में कला अनुसंधन सरस्तान 28 करोड के रुपे से मंजूर किया है एक और नरेंद्र मोदी जी की केंद्र सरकार अरुना चलव के विकास के लिए समरपित है और दीन रात अहर निस्काम कर रही है और दूसरी और हमारे युवा मुख्यमंत्री और मेरे मित्र पेमा फान्डों के नित्रूतमे अरुना चल सरकार भी नारेंद्र मोदी सरकार के कंदे से कंदे मिलाकर आगे बढ़ रही है पेमा खान्डों के नित्रूतमें राज्यकार में मुख्यमंत्री जी ने सबसे बड़ा काम अगर किया है तो अरुनाचल को करपशन से मुक्त कड़ाकर पारदर्शी सासन देने का काम प्रेमा खांगु के निक्रतों में हुआ है राज्य में इई आई एलपी ऑफिस इक्याबिनेट बहुत सारे इनिसियेटिव जो राज्य के प्रसासन को सुधाने के लिए लिए जा सकते हैं युवा मुख्यमंत्री ने लिया है महत्वकंसी जीले परियूर्ना के अंतरगत नामसाई जीले के विकास में सरान ये प्रदर्शन किया गया है और सभी जीलों को प्रेमा देने का काम करेगा और मित्रो मैं अंत में इतना ही कहना चाहता हूँ कि राज्य का पहला मेडिकल कोलेज भी यही कालखन के अंदर शुरू हुआ मुख्यमंत्री रोगी कल्लियान कोस गरिवों के लिए यही कालखन के अंदर शुरू हुआ और यहां उंचाई पर होने के कारण ओक्सीजन की मात्रा बनाए रखने के लिए पांग जिलों में एक हजार एकर से ज्यादा रुक्षार ओपन करने का काम भी प्रेमा खांडू के नितूत में हुआ है अंत में मैं इतना ही कहना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी पूरे नौटिश को समस्या मुक्त बनाना चाहते हैं राज्यों राज्यों के बीच की समस्या है, जन जाती जन जाती के बीच की समस्या है, सिमाओ के विवात की समस्या है, उग्रवात के साथ जुड़ी हुई समस्या है, अगले पांच साल में दोजार चौबीस में जब हम अरुनाचल की जन्ता का असीरवाद मांगने आएंगे, मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ हम एक समस्या मुक्त नौर्थीश लेकर आपके सामने उपस्तित होगे जो नौर्थीश कहीं पर किसी भी जगडे का अस्तित्व नहीं होगा केवल और केवल विकास और देश के सुनहे बविशका जिसके अंदर आगास हो चुका होगा मित्रो आज अरुना चल वो प्रदेश है जो भगवान सुर्य का सबसे पहले दर्शन करने का अधिकार रखता है उजा को सबसे पहले प्राप्त करने का अधिकार रखता है वो प्रदेश के स्वातिस्वे स्थापना दिन पर आज मैं फिर से एक बार आप सभी को रदय से बढ़ाई देता हूं और प्रेमा खांडू और हमारे देश के प्रदान मंति नरेंद्र मोदी जी के नेत्तूतों में हमेशा एक खुब सुरत प्रदेश विकास की अने उंचायों को प्राप् मदागी गंदे मात्रा